दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान चिकित्सा विभाग। हालाँकि अपडेट हम एक भर्ती का आप बताने वाले हैं जिसमें पद बढ़ोतरी की मांग की गई है, लेकिन विडंबना देखिए और दुर्भाग्य देखिए राजस्थान के युवाओं का कि सरकार ने चिकित्सा विभाग में बड़े बड़े दावे किए, लेकिन उन दावों के उलट जो भर्तियाँ निकाली हैं उनमें पद नाम मात्र के हैं। एक तरफ सरकार का दावा कि वो युवाओं को रोजगार दे रही है, लेकिन चिकित्सा विभाग की अगर हम बात करें तो सच्चाई बहुत दूर है। यानी कि छः भर्तियाँ निकाली हैं चिकित्सा विभाग ने अब तक, जिसमें मेडिकल ऑफिसर अर्थात डॉक्टर्स की भर्ती सत्रह सौ पैंसठ पदों पर, पहले 840 पद थे, डॉक्टर्स के 9000 से ज़्यादा पद फिलहाल खाली हैं। सरकार कब भरेगी, एक सवाल ये है। दूसरी बात हम करें दोस्तों, ए एन एम्स की भर्ती 1155 पदों पर, काफ़ी सारे पद इसमें भी खाली हैं। जी एन एम की जो भर्ती है नर्सिंग स्टाफ या नर्सिंग ऑफिसर की बारह सौ नवासी पद, उसमें भी 8000 से ज़्यादा पद रिक्त हैं। उसके बाद हम बात करें दोस्तों रेडियोग्राफर की, सहायक रेडियोग्राफर, लैब टेक्नीशियंस, इनमें भी जो पद हैं काफ़ी संख्या में और भी खाली हैं। इसके अलावा दोस्तों फार्मासिस्ट भर्ती, जो फार्मासिस्ट भर्ती अब से तकरीबन पाँच साल पहले, तकरीबन पाँच साल पहले 1736 पदों पर निकाली गई थी लिखित परीक्षा से, उसको 13 नवंबर 2020 को सरकार ने विड्रॉ किया उस भर्ती को, और अब बोनस अंकों से उसे लेकर के 1736 पद जब 2018 में निकलते हैं और 2022 में जाकर के ये 1736 पदों में सिर्फ कितने पद जुड़ते हैं, अब आप 2020 हो जाते हैं, ठीक है, ढाई सौ तीन सौ पद। बहुत शर्मनाक बात है कि अगर विभाग ने पहले एक्सरसाइज की होती इन तमाम भर्ती पदों की और एक्सरसाइज करके और इनका सही से ब्यौरा लिया जाता, सारी चीज़ें पहले की जाती, तो अमूमन ये इस सिचुएशंस जो हैं, स्थितियां हैं जो नहीं देखने को मिलती। अब सब की सब भर्तियों में क्या है ना, पदों की बढ़ोतरी की मांग की जा रही है। आर यू एच एस यानी कि राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय हेल्थ यूनिवर्सिटी जो है जयपुर, उसने मेडिकल ऑफिसर का करवाया पेपर, हो सकता है आजकल में रिजल्ट भी आ जाए मेडिकल ऑफिसर का, डॉक्टर्स भर्ती का सत्रह सौ पैंसठ वाला, लेकिन पद फिर भी खाली हैं, पद फिर भी खाली रहेंगे। इसी तरीके से इन्होंने A N M, G N M, L T, R T, pharmacist निकाल करके और पद दे दिए ऊँट के मुंह में जीरे के समान। इसका मतलब ये है पद इतने कम हैं और जिस आधार पर ये लोग भर्तियां करवा रहे हैं बोनस अंकों के आधार पे, उसकी संख्या में तो संविदा कर्मी भी लगभग नहीं लगने वाले। ग्यारह सौ पचपन, बारह सौ नवासी, दो हज़ार बीस होता क्या इनमें, लेकिन सरकार मदमस्त, अभ्यर्थी परेशान, इसी को लेकर के अपडेट है। डॉक्टर्स के देखिए चौरानवे सौ पद रिक्त हैं, भर्ती सिर्फ सत्रह सौ पैंसठ पदों पर <clears throat> यहाँ पे की जा रही है। और उदयपुर के दैनिक नवज्योति अखबार की खबर हमने आप लोगों से साझा कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए डॉक्टर्स एसोसिएशंस के द्वारा जो है इन्होंने सर्किट हाउस में, सर्किट हाउस उदयपुर में इन्होंने मुख्यमंत्री से मुलाकात की और मुख्यमंत्री को बताया है कि साहब चौरानवे सौ पद रिक्त हैं और हमारी भर्ती सत्रह सौ पैंसठ पर की जा रही है, जो कि नाकाफ़ी है। मैं भी मांग करता हूं कि डॉक्टर्स भर्ती के जो पद हैं वो कम से कम चौरानवे सौ ना करके कम से कम पाँच हज़ार पैंतालीस सौ किए जाएं, ताकि जो युवा M B B S pass out अभ्यर्थी हैं जिन्होंने इस परीक्षा को दिया है वो उनका भी भला हो। और इसमें आवेदन भी तकरीबन नौ हज़ार के आसपास ही थे। सत्रह सौ पैंसठ वाली जो भर्ती थी डॉक्टर्स की एम ओ की, उसमें आवेदन भी लगभग इतने ही थे, नौ हज़ार के आसपास। तो नौ हज़ार सरकार ना करे, हो सकता है इनके आधे पद तो कम से कम इनको देने चाहिए। तो ये इन्होंने मांग की है। सत्रह सौ पैंसठ को चौरानवे सौ पद रिक्त हैं और कोविड वेरिएंट फिर से आया है, चाइना में हाल बहुत बुरे हैं। ये जयपुर में भी एक नया जो कोरोना का जो नया वेरिएंट है उसके मरीज मिला है। हालांकि सिचुएशंस ठीक हैं, स्थिर हैं, सामान्य हैं, लेकिन कब कुछ हो जाए कह नहीं जा सकते, इसलिए भर्ती पदों को बढ़ाना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने प्रयोगशाला सहायक भर्ती की भी जो है मुख्यमंत्री निःशुल्क जांच योजना, कार्मिक संघ ने भी प्रयोगशाला सहायक 2018 की भर्ती में द्वितीय पदस्थापन सूची की मांग की है, सेकंड लिस्ट की मांग की है, जो कि सरकार ने कहा था हम दिसंबर के महीने में ही जारी कर देंगे 25 तक, लेकिन अभी तक जारी नहीं की गई है। ये भी अभ्यर्थी बड़ी भर्ती सॉरी विवादित रही थी दो प्रयोगशाला सहायक भर्ती। कोर्ट कचहरी में उलझी सरकार को नियम चेंज करने पड़े, नियम चेंज करने के बाद भी लगभग दो साल होने को हैं और ये भर्ती अभी तक भी पूरी नहीं हो रही है। क्या किया जाए दोस्तों? देख फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की भी जानकारी हम आपको दिखा रहे हैं। एमओ भर्ती परीक्षा में पद बढ़ोतरी को लेकर के मेडिकल ऑफिसर में पद बढ़ाने चाहिए। इसके अलावा हमारी मांग ये भी है कि जो ANM हो, चाहे जीएनएम्स हो, चाहे फार्मासिस्ट हो, LT RT हो, सब जो भर्तियां हैं ना उनमें सब में पद सरकार बढ़ाए। ऐसा नहीं है बारह सौ सत्तर, बारह सौ पचहत्तर, ग्यारह सौ पचपन पद आपने निकाल दिए और पूरे राजस्थान के जो नर्सिंग और पैरामेडिकल के बच्चे उनको परेशान तुमने करके रख दिया है। ग्यारह सौ पचपन, बारह सौ नवासी, ये कितने से पद हैं? एक तरफ शिक्षा विभाग में कई हजार पदों पर भर्तियां की जाती है, वो एक अलग बात है शिक्षा विभाग में, क्योंकि पदों का रोस्टर और पदों की स्थिति शिक्षा विभाग में बहुत अलग है, लेकिन कम से कम पर्याप्त पद तो आप लोग दीजिए। अपने सब अभ्यर्थियों को इतनी कड़कड़ाती ठंड में आंदोलन के लिए मजबूर कर दिया है, ठीक है कि पद बढ़ाए जाएं, लगातार गोलियां दी जा रही हैं जो भी आधिकारिक जो स्तर पर जो होता है, तो ये कहीं ना कहीं दोस्तों गलत है चिकित्सा विभाग के साथ।
हालांकि गलती आप लोगों की भी रही है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं है, लेकिन फिर भी सरकार को पद बढ़ाने चाहिए इन तमाम भर्तियों में। ऐसा नहीं है डॉक्टर्स के ही बढ़ें, सभी भर्तियों में पद बढ़ाएं। जो अभ्यर्थियों की मांग है पद पद बढ़ोतरी की, जितने भी पद ये लोग चाहते हैं नर्सिंग और पैरामेडिकल के जो अभ्यर्थी, उन सभी की मांगों पर सरकार गंभीरता से विचार करे और इनके पद बढ़ाएं ताकि भला हो सके। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।